मेरे प्यारा देश्वास्यों, हम मन की बात में वेस्टू वेल से जुड़े सफल प्रहासों की चर्चा करते रहे हैं। ऐसा ही एक उदारना है मिजोरम की राजधानी आईजवाल का। आईजवाल में एक खुबसरत नदी है चिटे लुई जो बर्सों की उपिक्षा की चलते गंदगी और कचरे के धेर में बढ़ल गई। पिछले कुछ बर्सों में इस नदी को बचाने के लिए प्रहास शुरू हुए हैं। इसके लिए स्थानिय एजेंसियां, स्वैम से भी संस्ताएं और स्थानिय लोग मिलकर सेव चिटे लुई एक्षन प्लान भी चला रहे हैं। नदी की सफाय के सभ्यान ने वेश से वेल्द क्रियेशन का आउसर भी बना दिया है। दरसल इस नदी में और इसके किनारों पर बहुत बड़ी मात्रा में प्लास्टिक और पॉलिथिन का कच्रा भरा हुआ था। नदी को बचाने के लिए काम कर रही संस्ता ने। इसी पॉलिथिन से सडक बनाने का फैस्टला दिया। यानि जो कच्रा नदी से निकला। उससे मिजरम के एक गाउं में राज की पहली प्लास्टिक रोड बनाई गई। यानि स्वच्थता भी और विकास भी। साध्यों, ऐसा ही एक प्रयास। पुडुचेरी के युवाओं ने भी अपनी स्वयम से भी संस्ताओं के जरिये शुरू किया है। पुडुचेरी समंदर के किनारे बसा हैं। वहाँ के बिचेज और समुद्री खुबसूरती देखने बड़ी संख्या में लोग आते हैं। लेकिन पुडुचेरी के समंदर तरट पर भी प्लास्टिक से होने वाले गंद की बंड रही थी। इसलिए अपने समंदर बिचेज और इकोलोजी को बचाने के लिए यहां लोगों ने री सैकलिंग फॉर लाइफ अभ्यान शुरू किया है। आज पुडुचेरी के कराईकल में हजारों किलो कच्रा हर दिन कलेक किया जाता है और उसे सेग्रिगेट किया जाता है। इसमें जो और्गेनिक कर्च्रा होता है उससे खाद बनाई जाती हैं बाकी दूसरी चीजों को अलग करके री सैकल कर लिया जाता है। इस तरह के प्रयास प्रेना दाई तो है ही सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाब भारत के अभ्यान को भी गति देते हैं। साथियों इस समय जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो हिमाचल प्रदेश में एक अनोखी साइकलिंग रेली भी चल रही है। मैं इस बारे में भी आपको बताना चाहता हूँ। स्वच्थता का संदेश लेकर साइकल सवारों का एक समूँ शिमला से मंडी तक निकला है। पहाडी रस्तों पर करिपोने 200 किलोमेटर की ये दूरी ये लोग साइकल चलाते हुए ही पूरी करेंगे। इस समूँ में बच्चे भी और भुजूर्ग भी है। हमारा परियावरन स्वच्चर है। हमारे पहाड, नदिया, समंदर स्वच्चर है। तो स्वास्त भी उतना ही बहतर होते जाता है। आप मुझे इस तरह के प्रयासों के बारे में जरू लिखते रहिए।